Hey guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Amazon से Open Box Delivery में कोई प्रोडक्ट मंगाने का सोच रहे हैं तो आज का वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Open Box Delivery amazon से Order कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो हे गाइस, मेरा नाम है Anish and you are watching Solanki ji technical. दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद लगता है, आपको हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, SUBSCRIBE कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो रोजाना लाते रहता हूं। तो चलिए अब हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं ये Open Box Delivery होता क्या है, नॉर्मल जो डिलीवरी होता है उससे ये क्या डिफरेंस करता है जो ये Open Box Delivery कहलाता है। तो दोस्तों, जैसे कि आप Amazon से कोई भी प्रोडक्ट Order करते हैं नॉर्मली, तो आपको क्या करना पड़ता है, डिलीवरी एग्जीक्यूटिव आता है आपके घर में, वो प्रोडक्ट देने से पहले आपसे एक ओटीपी मांगता है। जैसे ही आप उसको ओटीपी देते हैं वो आपको प्रोडक्ट देकर चला जाता है। लेकिन Open Box Delivery में इससे अलग होता है। Open Box Delivery में होता क्या है, जब भी डिलीवरी एग्जीक्यूटिव आपके घर में आएगा वो प्रोडक्ट को ओपन करके दिखाएगा, आपके सामने ओपन करके दिखाएगा। उसके बाद आपको वेरीफाई करना होता है। क्या क्या वेरीफाई करना होता है कि प्रोडक्ट कहीं डैमेज तो नहीं है, एसेसरीज जो भी इसके साथ है वो पूरा एसेसरीज है कि नहीं है, ये सारा कुछ चीज़ आपको चेक करना होता है। तो ये सारा कुछ चेक करने के बाद उसके बाद आपको ओटीपी देना पड़ता है, समझ रहे हैं, उसके बाद आपको ओटीपी देना पड़ता है, तब वो कंप्लीट होता है, जिसको बोला जाता है Open Box Delivery. तो नॉर्मल डिलीवरी और Open Box Delivery, ये दोनों में ये डिफरेंस है। तो दोस्तों, अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट Amazon से मंगाना है Open Box Delivery में तो उसका प्रोसेस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, अगर आप Open Box Delivery में कोई भी प्रोडक्ट मंगाते हैं तो ये कंप्लीटली तीन फैक्टर पे डिपेंड करता है। सबसे पहले आप कौन सा प्रोडक्ट मंगा रहे हैं, किस टाइप का प्रोडक्ट है। दूसरा, आपका डिलीवरी लोकेशन कौन सा है, डिलीवरी लोकेशन कौन सा है। अगर आपका लोकेशन बड़ा सिटी में है तो ये आपको मिल जाएगा, छोटे सिटी में ये आपको अवेलेबल नहीं मिलेगा। और तीसरा, ये कंप्लीटली डिपेंड करता है Amazon के ऊपर कि वो कौन से प्रोडक्ट में आपको Open Box Delivery ऑप्शन देना चाहता है और कौन से प्रोडक्ट पे Open Box Delivery नहीं देना चाहता। तो फॉर एग्जाम्पल, अभी Open Box Delivery amazon में कुछ ही प्रोडक्ट पर अवेलेबल है, सारे प्रोडक्ट पर अभी अवेलेबल नहीं है। जैसे कि फ्लिपकार्ट में काफ़ी सारा प्रोडक्ट पे अवेलेबल कर दिया गया है। तो जैसे कि हम अगर Amazon से टीवी लेते हैं, रेफ्रिजरेटर लेते हैं, बड़े-बड़े प्रोडक्ट लेते हैं, तो उसमें आपको Open Box Delivery का ऑप्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि Open Box Delivery वो प्रोडक्ट पे है कि नहीं, वो कैसे चेक करें। तो देखिए दोस्तों, आपको Amazon ऐप ओपन करना है, जो भी प्रोडक्ट आपको चाहिए उसको आपको ऐड टू द कार्ट कर देना है। जैसे ही आप उसको ऐड करेंगे उसके बाद आप, आपको क्या करना है, दूसरे नंबर में आपसे पूछा जाएगा स्टेप में एड्रेस चॉइस कीजिए। तो जो भी आपको एड्रेस चॉइस करना है वो चॉइस कर लीजिएगा। उसके बाद उसमें इंस्टॉलेशन डिटेल और डिलीवरी डिटेल के बारे में आपको पूछा जाएगा।
तो जस्ट उसके नीचे में आपको ओपन बॉक्स करके लिखा हुआ मिल जाएगा। अगर वो प्रोडक्ट में Open Box Delivery का ऑप्शन अवेलेबल होगा तो, अगर वहां पे ओपन बॉक्स लिखा हुआ नहीं आता that means उसमें आपको Open Box Delivery का सर्विस नहीं मिल पाएगा। अगर उसमें लिखा हुआ है तभी उस केस में सर्विस आपको मिल पाएगा। अब देखिए फॉर एग्जांपल मैं एक टेलीविज़न Order करता हूँ। अब टेलीविज़न Order करता हूँ तो उसमें आपको Open Box Delivery का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अगर आपका जो शहर है, जो भी आपका सिटी है वो बड़ा सिटी होगा तो आपको आराम से टेलीविज़न में, रेफ्रिजरेटर में, ये बड़े-बड़े प्रोडक्ट में Amazon की तरफ से Open Box Delivery का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अब देखिए Open Box Delivery आपको कैश ऑन डिलीवरी में अवेलेबल नहीं मिलेगा Amazon में। Amazon में आपको प्रीपेड Order पर ही आपको Open Box Delivery का आपको ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, ये आपको मैं क्लियर कर देता हूं। अगर आपको Open Box Delivery amazon से चाहिए तो आपको प्रीपेड Order मंगाना पड़ेगा। अब जैसे Open Box Delivery में आपके पास कोई भी प्रोडक्ट आता है तो आपको जो भी डिलीवरी एग्जीक्यूटिव है उसको बोलना है कि आप इसको ओपन करके दिखाइए। अगर वो नहीं दिखाता है तो बोलना है आपको, जनरली वो आपको दिखाएगा, लेकिन अगर नहीं दिखाता तो आपको बोलना है उसको कि इसको Open Box Delivery में आप ओपन करके दिखाइए। फिर वो आपको ओपन करके दिखाइए, दिखाएगा। उसके बाद आपको सारा कुछ चेक कर लेना है। सबसे पहले चेक करना है, आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको डैमेज चेक करना है, सभी तरफ आपको डैमेज को चेक करना है, उल्टा करके पलटा के सारा कुछ आप देख लीजिएगा, कॉर्नर साइड सारा कुछ। उसके बाद उसके अंदर जो जो एसेसरीज है वो है कि नहीं है वो चेक करना है। और तीसरा एक काम और कर दीजिएगा जो कि आपको किसी ने नहीं बताया होगा, आप उसको उसी टाइम कोई भी घर के आसपास में सॉकेट होगा तो आप उसको लगाकर भी चेक कर लीजिएगा कि चालू है कि नहीं है। फिजिकली तो आप चेक कर लिए, लेकिन, लेकिन इंटरनली चालू है कि नहीं है वो भी चेक कर लीजिएगा। वैसे Open Box Delivery में आपको डैमेज, फिजिकल डैमेज और एसेसरीज मिसिंग का चेक किया जाता है जनरली, लेकिन आप वो भी चेक कर सकते हैं, आपको मना नहीं करेंगे वो। और अगर आपके पास उतना लंबा एक्सटेंशन नहीं है तो डिलीवरी होने से पहले आप एक्सटेंशन का जुगाड़ करके रख लीजिएगा, किसी से मांग लीजिएगा या, या नया लेकर आ जाइएगा, क्योंकि एक्सटेंशन बोर्ड तो काम आता ही आता है। ठीक है, तो ये तीनों काम करना है आपको। सबसे पहले क्या करना है, फिजिकल डैमेज चेक, उसके बाद एसेसरीज चेक और उसके बाद तीसरा इंटरनली वो वर्किंग कंडीशन में है कि नहीं है, ये तीनों चीज चेक करना है। अगर दोस्तों आपने दो ही चीज चेक किया, फॉर एग्जांपल फिजिकली डैमेज और एसेसरीज चेक किया और वो सही निकला, लेकिन जब आप चालू किए तो बंद निकल गया और आपने उसको Open Box Delivery में ले लिया है, तो भी डरने की बात नहीं है, तो वो आपका रिप्लेसमेंट या रिटर्न हो जाएगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि आपको किसी भी टाइप का प्रॉब्लम हो मत, तो आप उसी स्टेज में आप चेक कर लीजिएगा। अब देखिए, अब आपने चेक कर लिया, और सारा कुछ सही निकला, एसेसरीज सही है उसका और फिजिकली डैमेज भी नहीं है और चालू भी कंडीशन में है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आपको ओटीपी आया होगा वो ओटीपी आपको जो भी डिलीवरी एग्जीक्यूटिव है उसको बता देना है। उसके बाद वो चले जाएंगे और आपका प्रोडक्ट open box delivery के तहत आपको मिल जाएगा। ठीक है, अगर उसमें कोई डैमेज आ जाता है तो आपको डायरेक्ट उसी टाइम उनको बोल देना है कि इसमें ये डैमेज है, ये क्रैक है या जो भी है। उसके बाद वो उसको रिटर्न कर देंगे और आपका जो भी पैसा है वो आपको रिफंड मिल जाएगा। उसके बाद आप फिर से वो टीवी को दोबारा री ऑर्डर कर सकते हैं। ठीक है, तो उसका जो open box delivery का कुछ इस प्रकार का प्रोसेस होता है। ये रिप्लेसमेंट नहीं होता, कुछ केस में रिप्लेसमेंट आपको अवेलेबल भी करा दे, लेकिन आपको नया Order करना होता है जनरली केसेस में, ये डायरेक्ट रिटर्न होता है। ठीक है, तो आपको कुछ इस प्रकार से open box delivery में आप Amazon से कोई भी प्रोडक्ट मंगा सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि आपको ये प्रोडक्ट में Amazon open box delivery का ऑप्शन दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो दोस्तों आप बताइएगा जरूर कि आपको मेरे आज का वीडियो कैसे लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, SUBSCRIBE कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो रोजाना लाते रहता हूं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care.